RCP को माध्यम बना करके भारतीय जनता पार्टी ने राजनीति में नीतीश कुमार को साधने का प्रयास किया और साध करके अब उनको दूध की मक्खी की तरह बाहर निकालने का कार्य किया।
नमस्कार, मैं हूं अमित सिंह और आप देख रहे हैं First Bihar Jharkhand. RCP Singh की पार्टी बनाने के बाद राजनीतिक गलियारे में हलचल तेज हो गई है। एक तरफ जहां बीजेपी के नेता इस पर कुछ बोलने से बच रहे हैं, तो वहीं आरजेडी पूरी तरह से मुखर हो रही है, आक्रामक हो रही है। आरजेडी के प्रवक्ता हैं एजाज अहमद, उन्होंने मीडिया से कहा कि देखिए किस तरीके से बीजेपी जदयू को कमजोर करना चाहती है और BJP ने एक चाल चल दी है आरसीपी के सहारे। यानी आरजेडी का कहना है कि आरसीपी को बीजेपी ने प्रोजेक्ट किया है और अगर ऐसा है तो समझिए कि जदयू को कमजोर करना चाहती है बीजेपी। बीजेपी नहीं चाहती है कि जदयू का कद बिहार में बढ़े और फिर आरजेडी प्रवक्ता ने इसको लेकर के कई सारी बातें भी कही। उन्होंने बीजेपी को तो घेरा ही घेरा, जदयू को भी घेरा और कहा कि देखिए आरसीपी का पार्टी बनना ये बताता है कि किस तरह से बीजेपी हो या जदयू हो, वो स्वार्थ की राजनीति करती है, वो सिर्फ अपने फायदे की बात करती है, वहाँ नेताओं के लिए कोई सम्मान नहीं है और इस तरह से लोग वहाँ से हट रहे हैं, जो नेता हैं वो पार्टी छोड़ रहे हैं और इससे ये सिलसिला जो है लगातार चलता रहेगा। तो एक बार इस बयान को सुनिए, आरजेडी के जो प्रवक्ता हैं उन्होंने क्या कुछ कहा है, एक बार उसको देखिए।
आरसीपी को माध्यम बना करके भारतीय जनता पार्टी ने राजनीति में नीतीश कुमार को साधने का प्रयास किया और साध करके अब उनको दूध की मक्खी की तरह बाहर निकालने का कार्य किया। उसका जवाब rcp singh ने आज भारतीय जनता पार्टी और जनता दल यू को देने का काम किया और बताने का काम किया है कि किसी के लिए आप सत्ता और स्वार्थ में जो राजनीतिक हित साधो और राजनीतिक इस्तेमाल करो की नीति अपनाते रहें, वो अधिक दिनों तक नहीं चलेगा। भारतीय जनता पार्टी जिस तरह की राजनीति करती है, जनता दल यू जिस तरह की राजनीति करती है, उसका पोल आज खुल गया है और आरसीपी के पार्टी के निर्माण का मा-, मामला स्पष्ट रूप से कहीं ना कहीं सत्ता और स्वार्थ में जो भारतीय जनता पार्टी और जनता दल यू कार्य करती रही है, उसका भी पोल खुल गया है। आने वाले समय में भारतीय जनता पार्टी को और झटका लगेगा, जनता दल यू को और झटका लगेगा, क्योंकि समाज और समाज के बीच काम करने वाले, समाज के लिए योगदान देने वाले लोगों को ये दूध की मक्खी की तरह फेंकने का काम करते हैं, जो कहीं से भी उचित नहीं है।
तो देखा आपने किस तरीके से आरजेडी के प्रवक्ता ने बीजेपी पर तंज कसा, साथ ही साथ जदयू पर भी उन्होंने आरोप लगाया कि ये पार्टियां जो है अपनी स्वार्थ की राजनीति करती है और इसी से विमुख होकर जो नेता हैं वो बाहर निकलते हैं और उसी का नतीजा है कि rcp singh ने अपनी पार्टी बना ली है। लेकिन इसमें दो बातें जो है उन्होंने जो कही है, एक तो जदयू को कमजोर करने की बीजेपी की चाल एक बड़ी बात है। दूसरी बात यह है, उन्होंने आरोप लगाया कि ये पार्टियां पूरी तरह से स्वार्थ की राजनीति करती है, नेताओं के बारे में, उनके भविष्य के बारे में या बाकी जो लोग हैं, कार्यकर्ता हैं, उनके बारे में नहीं सोचती है, सिर्फ अपने फायदे की बात करती है। और इसी का एक नतीजा है कि rcp singh ने पार्टी छोड़ा और पार्टी छोड़ करके उन्होंने अपनी पार्टी बना ली। तो अब समझिए, ऐसे देखिए, rcp singh पहले जदयू में थे, बीजेपी में फिर गए और अब उन्होंने अपनी पार्टी बना ली है। तो उनका rcp singh का जदयू से भी मोहभंग हुआ, बीजेपी से भी मोह, मोहभंग हुआ और अब वो नई पार्टी बना ली है। तो अब इस पर आरजेडी पूरी तरह से मुखर होकर अपनी बात रख रही है और आरजेडी के प्रवक्ता बीजेपी को, जदयू को, दोनों को आड़े हाथों लेते हुए पूरी तरह से अपनी बात रख रहे हैं और उसमें बीजेपी को तो सबसे ये कह रहे हैं कि वो जदयू को निगलना चाहती है, जदयू को खत्म करना चाहती है, क्योंकि उसी कड़ी में वो बता रहे हैं कि जिस तरीके से, क्योंकि बीजेपी से ही आरसीपी निकले हैं, शुरुआत के समय में उन्होंने जदयू में था, जदयू के बड़े नेता थे आरसीपी, लेकिन फिर वहां से नीतीश कुमार से उनकी कोई कहा सुनी तो नहीं हुई, लेकिन राज्यसभा को लेकर के ऐसा कहा जा कहा जाता है कि वहां से उनकी जो है सो मनमुटाव हुआ। फिर वो बीजेपी बीजेपी में गए और बीजेपी में भी उनकी दाल नहीं गली। वहां पर जो है फिर नीतीश कुमार के आने के बाद बीजेपी आरसीपी से कहीं ना कहीं एक छुटकारा बनाती रही, एक दूरी बनाती रही और आरसीपी को वहां पर कोई बड़ा पद नहीं मिला बीजेपी में, जिसके बाद आरसीपी पूरी तरह से हाशिए पर नजर आ रहे थे, पूरी तरह से किनारे में थे और आरसीपी के जो भी लोग हैं आपस में उन्होंने ये तय किया और रह रहकर आरसीपी की बात बातें जो है वो आते रहती थी मीडिया में। और आरसीपी का कहना था कि मेरी योग्यताएं, मेरा अनुभव का जो है बीजेपी ने कोई फ़ायदा नहीं लिया, बहुत कुछ कर सकते थे बीजेपी के लिए। लेकिन हालांकि इसके अलावा उन्होंने बहुत कुछ बीजेपी के बारे में नहीं कहा, लेकिन उन्होंने ये कहा कि अगर हमारी ज़रूरत वहाँ होती, अगर मेरा जो है अनुभव का फ़ायदा लिया जाता तो, क्योंकि मेरे पास अनुभव रहे ब्यूरोक्रेसी को लेकर के, पार्टी को लेकर के मैं बहुत कुछ कर सकता था। लेकिन खैर बीजेपी की अपनी कार्यशैली है। और फिर उसके बाद जो है फिर धीरे-धीरे गोलबंदी होती है और आरसीपी ने पार्टी बना ली है। अब इसको लेकर के देखिए बीजेपी के तरफ से कोई बयान नहीं आता है, बीजेपी के नेता जो है बच रहे हैं बयान देने से, लेकिन आरजेडी इस मुद्दे पर पूरी तरह से आक्रामक है, पूरी तरह से अपनी बात रख रही है और ये बताने की कोशिश कर रही है कि देखिए जदयू का चरित्र यही है, बीजेपी का चरित्र यही है, वहां पर नेताओं का क्या हाल हो रहा है। अगर ऐसे इतने पुराने नेता अगर पार्टी छोड़ रहे हैं तो समझिए कि पार्टी में सब कुछ ठीक नहीं है, पार्टी की क्या स्थिति है, यानी वो वहां पर कोई नेता टिक नहीं पा रहे हैं। ये तमाम ऐसे जो आरोप हैं वो आरजेडी की तरफ से बीजेपी और जदयू पर लगाए जा रहे हैं। हालांकि आरजेडी प्रवक्ता ने बीजेपी पर एक बड़ा आरोप लगाया कि वो जदयू को निगलना चाहती है, जदयू को कमजोर करना चाहती है, जबकि ये समझिए कि बिहार में एनडीए गठबंधन की सरकार है, बीजेपी और जदयू की साझा सरकार है, तो इसमें बीजेपी को एक तरह से विलन के रूप में जो है आरजेडी दिखाना चाह रही है। हालांकि उन्होंने जदयू को भी आड़े हाथों लिया कि देखिए जदयू की भी राजनीति वही है, क्योंकि आरसीपी का वहां से निकलना ये तमाम बातों की तस्दीक है कि वहां पर जो है नेताओं की कोई पूछ नहीं है, नेताओं के हित की बात नहीं की जाती है, सिर्फ अपने स्वार्थ की बात होती है। और इसीलिए चाहे वो जदयू हो चाहे वो बीजेपी हो, वहां से नेता पार्टी छोड़ देते हैं और अब उसी की कड़ी का नतीजा है कि rcp singh ने पार्टी बना ली है। तो ये तमाम जो आरोप है वो आरजेडी की तरफ से लगाए जा रहे हैं। तो फिलहाल इस खबर में इतना ही, लेकिन दिन भर की तमाम खबरों को देखने के लिए आप देखते रहिए First Bihar Jharkhand.
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं, हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.